सो गाइस ये छोटा सा वीडियो है गाइस, यहाँ पे मैं आपको कुछ यहाँ पे एप्लीकेशन कैसे क्रिएट करते हैं या यहाँ पे कोई भी फीचर कैसे इम्प्लीमेंट करते हैं स्केचवेयर प्रो में, ये सब मैं आपको नहीं बताने वाला हूँ। इस वीडियो में मैं आपको कुछ जो है मेरे सब्सक्राइबर का डाउट था, कह सकते हैं कि क्वेश्चन था, उसका आंसर देने वाला हूँ। गाइस ये बहुत ही शॉर्ट वीडियो है, तो मैं आपको बता दूँ कि क्या था कि स्केचवेयर प्रो में जो लेटेस्ट वर्जन है, अगर आपने डाउनलोड नहीं किया तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हो सके तो लिंक दे दूंगा, अदरवाइज आप चैनल में जाकर सर्च कर सकते हैं Sketchware Pro Beta 5 version, और बाद बगल में आप Android Bulb सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे बात कर लेते हैं गाइस कि यहाँ पे हमने देख सकते हैं कि यहाँ पे Admob में बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ रहे थे कि अगर आपका Admob का एड लगा है इस स्केचवेयर प्रो में बीटा वर्जन 5 में अगर लगा है, आपने पहले से पहले वाले ओल्ड वाले वर्जन में लगा रखा है, और अगर आप इसमें रन करते हैं तो आपका एरर आता था, मतलब एरर आ रहा होगा। साथ ही साथ यहाँ पे क्या प्रॉब्लम भी आपको बहुत सारे देखने को मिल रहा होगा। तो गाइस मैं आपको बता दूँ, पहले भी बता चुका हूँ वीडियो में, कई वीडियो में, और अभी भी मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे जो स्केचवेयर प्रो का बीटा वर्जन 5 है, इसमें जो लाइब्रेरी है Admob का लाइब्रेरी है वो अपडेट कर दिया गया है। पहले का क्या था कि आपका जो ओल्ड मेथड था, जो स्केचवेयर यूज कर रहा था, ओल्ड मेथड यूज कर रहा था, जो कि जिसके थ्रू जो है Admob का ऐड आपका शो हो रहा था, लेकिन यहाँ पे अभी चेंज कर दिया गया है इसमें, इसके वजह से यहाँ पे आपको है एरर देखने को मिल रहा होगा। तो गाइस अगर आपको इस पे वीडियो चाहिए कि Admob का ऐड कैसे शो करते हैं स्केचवेयर वाले लेटेस्ट वर्जन में, जो स्केचवेयर बीटा 5 है, बीटा वर्जन 5, उसमें कैसे Admob इम्प्लीमेंट करते हैं, तो अगर इस पर वीडियो चाहिए तो मुझे आप कमेंट में बताएं। इस पे 100 प्लस लाइक कंप्लीट करें तभी मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा गाइस। तब तक के लिए मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ डेमो के लिए कि क्या मेथड है। तो यहाँ पे स्केचवेयर प्रो में आ जाएंगे, देख सकते हैं, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ इसका स्पेसिफिकेशन। यहाँ पे प्रोग्राम इन्फॉर्मेशन में आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा स्केचवेयर पब्लिक बीटा वर्जन 5। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको ये देखने को मिल रहा होगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये हमने ऑलरेडी, हमने नहीं क्रिएट किया है, हमारे एक आप कह सकते हैं फ्रेंड ने क्रिएट किया है, तो ये हमारा एप्लीकेशन बिल्कुल भी नहीं है, तो आप फ्रेंड ही कह सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं गाइस कि यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन में अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि यहाँ पे एपीआई लेवल जो है हम 30 कर देते हैं। चलिए हम एपीआई लेवल 30 सेट कर देते हैं यहाँ पे और इसे सेव कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद इसके अंदर हम जाएंगे गाइस यहाँ पे, तो Admob का एड जो हमारा है यहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन तो आपको दिखाऊँ गाइस थोड़ा सा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको अगर इसका लाइब्रेरी में जाएंगे तो Admob का एड यहाँ पे देख सकते हैं, एड यूनिट आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे।
तो ये है, ये टेस्ट वाला लगा है गाइस, तो आप कंफ्यूज ना हो। और उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं गाइस कि देख सकते हैं यहाँ पे अगर मैनिफेस्ट में जाएंगे तो यहाँ पे कुछ कोड वगैरह यहाँ पे टाइप किया गया है ये वाली, तो ये है गाइस। तो आपको इसको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। साथ में यहाँ पे देख सकते हैं इंपोर्ट किए गए हैं कुछ, और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा उन क्रिएट में यहाँ पे बहुत सारे ब्लॉक सेट किए गए हैं और भी बहुत सारे इसमें काम किए गए हैं गाइस, जो कि आपको देखने को मिलेगा बटन्स में भी। और यहाँ पे अगर लाइब्रेरी की बात किया जाए तो यहाँ पे लाइब्रेरी में आपको कुछ भी यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये है, चलिए हम इसको फाइनली हम रन करके आपको दिखाते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको इसका दिखा दिया स्पेसिफिकेशन में कि Sketchware beta version public beta version five है। तो हमारा एप्लीकेशन का यहाँ पे जो है हम इंटरस्टेशियल एड जो है वीडियो एड जो होता है वो मैं आपको यहाँ पे इंटरस्टेशियल एड जो है हम यहाँ पे शो करवाए सॉरी शो करवा के आपको यहाँ पे दिखाएंगे गाइस। तो वीडियो में बने रहिए गाइस। यहाँ पे ये छोटा सा है, मैं आपको इसको एक्सप्लेन नहीं करने वाला हूँ, बस बता रहा हूँ कि यहाँ पे हंड्रेड परसेंट काम करेगा। अगर आपको इस पे वीडियो चाहिए तो मुझे आप कमेंट में बताएं। इस, इस वीडियो को कम से कम हंड्रेड प्लस आप लाइक करें, हंड्रेड अगर कंप्लीट होते तभी मैं इस पे वीडियो बनाऊँगा। और साथ में अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो मैं इसका प्रोजेक्ट भी दूंगा, लेकिन हंड्रेड प्लस कंप्लीट होने के बाद। जी हाँ गाइस, यहाँ पे आपको ध्यान रखना है हंड्रेड प्लस लाइक कंप्लीट होना चाहिए, क्योंकि बार बार कमेंट में कमेंट करते रहते हैं कि हंड्रेड प्लस लाइक नहीं होता, फिर भी कमेंट करते रहते हैं कि वीडियो बनाए वीडियो बनाए, तो ऐसा नहीं चलेगा इस बार गाइस। मैं आपको बता दूं यहाँ पे हंड्रेड प्लस कंप्लीट होना चाहिए, हंड्रेड कम से कम होना चाहिए यहाँ पे लाइक्स गाइस। तो आप अगर वीडियो को देखते हैं तो लाइक ज़रूर करें। चलिए मैं इसे थोड़ा सा पॉज करके रन करके आपको फिर दिखाता हूँ। तो गाइस यहाँ पे अभी भी रन हो रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको बता दूंगा इसकी यहाँ पे मैनिफेस्ट में चेंजेस किए गए हैं, जो कि यहाँ पे लेटेस्ट अपडेटेड यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अगर आप प्ले स्टोर में पब्लिश कर रहे हैं एप्लीकेशन तो यहाँ पे आपका जो है सक्सेसफुली जो है आपका Admob का एड शो होगा। साथ में यहाँ पे Admob का एड शो कराने के लिए बहुत सारे ऐसे मेथड होते हैं और आपको बहुत सारे ऐसे रूल होते हैं, प्राइवेसी पॉलिसी होते हैं, वो आपको फॉलो करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपका शो नहीं हो रहा फिर भी ये करने के बाद भी तो बहुत सारे होते हैं। अगर आपको स्टेप बाय स्टेप इस पर वीडियो चाहिए तो आप मुझे ज़रूर बताएं कमेंट में, मैं इस पर स्टेप बाय स्टेप वीडियो बनाऊंगा। लेकिन इस वीडियो को हंड्रेड प्लस लाइक कंप्लीट करने के बाद, ठीक है गाइज़, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसे जितना हो सके उतना share कीजिए। हम यहाँ पे अभी भी वेट कर रहे हैं, तो स्टिल we are waiting, तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, देख लेते हैं एपीके हमारा जो बिल्ड हो रहा है। बिल्ड होने के बाद यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा आगे, यहाँ पे एड्स जो है हंड्रेड परसेंट यहाँ पे शो होगा। तो हमारा एपीके जो है साइन हो रहा है, तो साइन हो चुका है। यहाँ पे इंस्टॉल कर लेते हैं थोड़ा सा। इंस्टॉल करने के बाद हम यहाँ पे आपको एपीके को दिखाएंगे। यहाँ पे तो एपीके हमारा जो है यहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है अभी, तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं गाइस। और ये देख सकते हैं अभी भी इंस्टॉल हो रहा है।
थोड़ा समय ले रहा है SketchWare Pro में। जैसे कि मैंने लोडिंग पे वीडियो बना रखा है, अगर आपने नहीं देखा वीडियो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हो सके लिंक दे दूंगा, अदरवाइज आप चैनल में जाके एक बार देख लीजिएगा। यहाँ पे ओपन करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो है थोड़ा सा ये हमारा जो है स्क्रीन शो हो चुका है। और यहाँ पे देख सकते हैं अगर आप इंटरस्टेशियल एड पे अगर आप इस बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो है एड जो है एडवर्टाइजमेंट आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, तो ये शो हो रहा है गाइस।
This is a rewarded video test ad. Nice job loading it. I'm gonna go fire the reward callback for you.
तो इस तरह से आपका शो हो जाएगा गाइस। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।